कि स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है अंध्रूनी किनार और बोल्ड मिल गई विकेट जिसकी तलास थी गेंदबास को कि कहना होगा कि यहां पर शॉर्ट सिलेक्शन बहतर हो सकता था केम बाजी काफी डिसिप्लिन रही है अब तक कि हावा में दे मारा है आसानी से खेला एक रण के लिए कि और सटीक थ्रो कि अपेक्शा थी यहां पर कि यह पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए दमदार शॉर्ट और यह चक्पाव क्या बड़िया केला है कॉन्फिदेंश शॉट क्या बड़िया केला है कॉन्फिदेंश शॉट चतुराई से गेन बाजी कर रहे है गेन बाज बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा स्टम्स के बहुत करीब थी यह त्रो बड़िया फील्डिंग स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं यह सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है यह त्रो विकेट से दूर थी तेज गेन बाज को लाए गया है दूसरे छोड से और यह गेन हवा में आसानी से खेला एक रन के लिए खूपसूरत थ्रो बिलकुल स्टम्स के उपर अंतिम ओवर्स के लिए विकेट को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा बढ़िया बॉलिंग बल्ले बास को परिशानी में डाल रहे हैं यहाँ पर बल्ले बास जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे ओ जबर्दस गेन बास यह इसी बॉलिंग को खेलना नामुम्किन बल्ले बास जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे बढ़िया बॉलिंग बल्ले बास को परिशानी में डाल रहे हैं यहाँ पर बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बास को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा और यह गेन हवा में अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बढ़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब बल्ले बास को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेन को कैसे खेले इस्पिनर वापस आये हैं गेन बाजी के लिए बल्ले बास जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे आसानी से केला एक रन के लिए खूब सूरत रो बिल्कुल स्टम्स के उपर करारा प्रहार बल्ले बास का छे रण के लिए लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बास ने काफी मेहनत करनी पड़ी ये त्रोक कलेक्ट करने में कमाल के पचास रन पूरी सूज बूच के साथ खेला इस पारी को क्या ये इस 50 को एक बड़ी पारी में तबदिल कर पाएंगे चलो देखते हैं क्या शॉट लगाया है फिल्डर्स बने दर्शक सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शॉट खेला यहां बल्ले बास ने सक्षर्वाइमिंग Kवी. इतना आसान नहीं है इस शॉट को एक्जिक्यूट करना चतुराई से गेन बाजी कर रहे हैं गेन बाज गेन बाजी में बदलाओ तेज गेन बाज वापस आते हुए गेन बाज अच्छी लेह में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं ये शॉट बढ़िया है अच्छी टाइमिंग और गैप में भी मिल जाएंगे चार रन बल्ले बाज ने काफी अच्छा बैलन्स मेंटेन के हैं वाँपर बल्ले बाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं शानदार शॉट गेन सीधी बाउंडरी लाइन की तरह जाती हुई क्या ला जवाब शॉर्ट और री प्ले में और भी खूबसूरत लग रहे हैं गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा लगी बल्ले बाज को आशा करते हैं गंभीर ना हो देखना होगा क्या गेन बाज शॉट पिछ गेन की कोशिश करेंगे इस पिछ पे अधिया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेन पे बड़े अंकमफर्टबल लगे गैप में खेल दिया है क्या दूसरा रंच चुरा पाएंगे अच्छा थ्रोफील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पे रणिंग बिट्वीन दो विकेज बैतर हो सकती थी वहाँ पर गजब का कैच बल्ले बाज है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी इने कैप्टन काफी खुश गेन बाज से काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए ऐसे कैच इस ना सिर्व आपको मैच जिताते हैं बल्कि मुश्किल परिस्तितियों में टीम का मनोबल भी बढ़ाते हैं स्पिन गेज माज वापस आते हुए नए बल्ले बाज को स्ट्राइक पर रखने की बहुत कोशिश करेंगे यह कप्तान बड़ी अचार रन गेन बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तेह था बल्ले बाज ने काफी अच्छा बैलन्स मेंटेन किया वाँ पर बड़िया फॉर्म में लग रहे है बल्ले बाज खराब शॉर्ट सेलेक्शन बिलकुल समझ नहीं पाए गेंज को बल्ले बाज जरूर्ट पिछली गेन के बारे में सोच रहे हूंगे और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच्छ दोनों बल्ले बाज एक दूसरे को मबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए तब बारे में सोच बारे में बारे में सोच रहे हुए और भी जुद एक्टिन्टीन से वी इसक्वितना लिए भीक्टेशन वाहता है वह इसे एक्टेशना है वोड़ी जा दाल कीजिए थे हैड़ी कार्याओ only तक्टेशा जी हैड विए प्याहता सब्सक्रचाब सब्सक्राइब जाता है